Good news for all SUV lovers. Maruti की ये ऑफ रोडर एसयूवी गाड़ी जो महिंद्रा की पावरफुल थार पर भी पड़ेगी भारी, क्योंकि कीमत में होगी आपके बजट में फिट और सेफ्टी और कंफर्ट में भी होगी हिट। तो friends, this week automobiles news update में फर्स्ट न्यूज़ है मारुति इंडिया लिमिटेड की तरफ से। ऑटो एक्सपो 2020 में इस कार को फर्स्ट टाइम पेश किया गया था और अब इसकी लॉन्चिंग का इंतज़ार खत्म होने वाला है, क्योंकि इसका फाइव डोर वेरिएंट इस एसयूवी का आने वाला है फोर बाई फोर के अंदर और ये सीधे सीधे महिंद्रा की थार को कम्पीट करने वाली है। बात करें महिंद्रा थार की तो इसका प्राइस 12.79 लाख से स्टार्ट होता है और कम प्राइस के अंदर मारुति की ये फोर बाई फोर गाड़ी लॉन्च होने वाली है और मारुति सुजुकी अपनी इस ऑफ रोडर एसयूवी जिमनी को लॉन्च करने की तैयारी कर चुका है, जिसका सीधा मुकाबला महिंद्रा थार और फोर्स गुरखा से होने वाला है। हालांकि ये गाड़ी पहले ही लॉन्च हो जाने वाली थी, लेकिन चिप की कमी की वजह से प्रोडक्शन लेट हुआ है और अब इसकी शुरुआत होने वाली है और मारुति इसकी 75 के यूनिट यानी कि पिछहत्तर हज़ार यूनिट हर साल प्रोडक्शन करने वाली है और इस फाइव सीटर वेरिएंट की लंबाई सब फोर मीटर से कम होने वाली है। इसके अंदर 1.5 लीटर का फोर सिलेंडर के फिफ्टीन वी पेट्रोल इंजन जो 6000 आरपीएम पर 101 बीएचपी की पावर और 4000 आरपीएम पर 130 एनएम का टॉर्क जनरेट करेगा। गाड़ी में 5 स्पीड का मैनुअल, 4 स्पीड का ऑटोमेटिक ऑप्शंस होगा और ये गाड़ी all grip pro four wheel drive technology के साथ आएगी। 3 लिंक रिजिड एक्सल सस्पेंशन होगा और लो रेंज ट्रांसफर गियर के साथ आने वाली है। वहीं इसका प्राइस थार से काफ़ी कम यानी कि 10 लाख में स्टार्ट होने वाला है। और अगर आप भी तलाश में हैं एक ऑफ रोडर शानदार एसयूवी के तो इसका आप वेट कर सकते हैं। नेक्स्ट न्यूज है देश की उस सबसे पॉपुलर गाड़ी एम्बेसडर की तरफ से, जिसे पीएम से लेकर सीएम तक आम आदमी तक घूमा करते थे और उसकी एक शान ही अलग थी, यानी एक ये आइकॉनिक गाड़ी मानी जाती थी। और अब एम्बेसडर रीलॉन्च होने वाली है इंडिया में, लेकिन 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 अब ये इलेक्ट्रिक अवतार के साथ लॉन्च होगी। बेशक भारतीय बाजार में आज कारों के अनगिनत ऑप्शंस हैं और आपकी जेब में जितना पैसा होगा उतना शानदार और लग्जरी कार आप खरीद सकते हैं। लेकिन एक वक्त ऐसा भी था इस कार की इतनी डिमांड थी कि जिसे आम आदमी से लेकर प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, मुख्यमंत्री, नेता, अभिनेता, आईएएस, आईपीएस, डॉक्टर के साथ सभी वीआईपी घूमा करते थे। जी हाँ, इस कार का नाम है एम्बेसडर। हिंदुस्तान मोटर्स की ये कार एक बार फिर सुर्खियों में है। दरअसल इस आइकॉनिक कार का इलेक्ट्रिक अवतार के साथ वापसी होने जा रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक एच एम एम्बेसडर इलेक्ट्रिक बनाने पर काम कर रही है और कंपनी के पेट्रोल और डीजल इंजन मॉडल पर भी काम कर रही है। चेन्नई के प्लांट में यह तैयार की जाएगी। और नेक्स्ट न्यूज़ है मारुति इंडिया लिमिटेड की तरफ से मारुति सुजुकी अर्टिगा के तीन नए वेरिएंट लॉन्च करने वाली है करंटली, जिसमें फर्स्ट की बात करें तो सीएनजी ऑप्शनल आने वाला है, जिसमें लेदर वार्प्ड स्टीयरिंग व्हील के साथ में कई सेफ्टी फीचर्स भी जोड़े जा रहे हैं। जैसे कंपनी इसमें फ्रंट साइड एयरबैग के साथ रियर पार्किंग कैमरा जैसे फीचर्स देगी। इसके साथ कार में smart play pro touch screen infotainment system जो 40 प्लस कनेक्टेड कार सुविधाओं के साथ आता है, उसे वॉइस असिस्टेंट की मदद से हे सुजुकी कैच फ्रेंच का उपयोग करके एक्सेस किया जा सकता है और इंफोटेनमेंट सिस्टम एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कार प्ले को सपोर्ट करता है। और इसके बाद है किया मोटर्स की तरफ से एक धमाकेदार न्यूज़। किया मोटर्स अपनी एक इलेक्ट्रिक गाड़ी लॉन्च करने वाला है और लॉन्च से पहले ये गाड़ी छा चुकी है क्योंकि इसकी सेफ्टी रेटिंग आ चुकी है। इस गाड़ी को फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग मिली है एनसीपी ग्लोबल टेस्ट के अंदर, जिसमें क्रैश टेस्ट के दौरान गाड़ी में एडल्ट सेफ्टी में 90 परसेंट और चाइल्ड सेफ्टी में 86 परसेंट अंक हासिल किए हैं। और इस क्रैश टेस्ट रेटिंग को आपके सामने स्क्रीन पर शेयर किया जा रहा है, जिसे आप खुद देख सकते हैं। और इस गाड़ी की बुकिंग भी कल से स्टार्ट होने वाली है, तो आप चाहें तो इस पॉश सेगमेंट की गाड़ी को बुक कर सकते हैं। इसमें 58 किलोवाट यूनिट और 77.4 किलोवाट यूनिट शामिल है। इसका बेस ट्रिम एक आर डब्ल्यू डी वर्जन होने वाला है जो 225 bhp 350 Nm का टॉर्क जनरेट करेगा, जबकि top end trim a all wheel drive version होगा जो 345 bhp और 605 Nm का टॉर्क पैदा करेगा। अच्छे खासे फीचर्स के साथ ये गाड़ी अवेलेबल होगी, जिसमें 19 इंच के alloy wheels, LED tail lights, rear bumper, shark fin antenna और 12.3 inch screen, electric sunroof, ventilated front सीटें, drive modes, dual zone climate control, UV cut glass और ऑटो होल्ड फंक्शन जैसे और इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक जैसे फंक्शंस मिलने वाले हैं। और अगर आपका फ़िलहाल में किसी बाइक को परचेज करने का प्लान है या फिर कोई कार परचेज करना चाहते हैं तो आपके लिए ये विशेष न्यूज़ है। एक जून से थर्ड पार्टी इंश्योरेंस की किस्त यहाँ पर बढ़ाई गई है, यानी थोड़ा महँगा होने वाला है गाड़ी या बाइक को खरीदना, और ये कीमतें एक जून से लागू हो जाएँगी। इसमें थर्ड पार्टी इंश्योरेंस का प्रीमियम टू व्हीलर में सत्रह परसेंट अधिक महँगा होने वाला है और थर्ड पार्टी इंश्योरेंस प्रीमियम बढ़ने से वाहन की लास्ट कीमत में भी ऑटोमेटिक बढ़ोतरी होने वाली है।
और अगर आप किसी न्यू गाड़ी को ईएमआई पर परचेज करने का प्लान बना रहे हैं, ख़ास तौर से अगर 20 परसेंट डाउन पेमेंट पर, तो उसकी ईएमआई कितनी होने वाली है, एक छोटा सा कैलकुलेशन आपके लिए शेयर कर देते हैं। एक एग्जाम्पल के लिए हमने यहाँ पे लिया है महिंद्रा एक्स यू वी 300 को, और महिंद्रा एक्स यू वी 300 की एक्स शोरूम कीमत सात लाख छियानवे हज़ार से तेरह लाख तैंतीस हज़ार तक है। और यदि आप इसका बेस वेरिएंट खरीदते हैं तो आपको एक लाख उनसठ हज़ार दो सौ रुपये का डाउन पेमेंट करना होगा। ऐसे में आप बचे हुए छः लाख छत्तीस हज़ार आठ सौ रुपये पर आठ परसेंट की ब्याज दर से अगर सात सालों के लिए लोन लेते हैं तो आपको लोन पर कितना ब्याज देना होगा और कितनी ईएमआई होगी आगे आपको बता देते हैं। शुरुआती एक्स शोरूम कीमत है सात लाख छियानवे हज़ार रुपये, डाउन पेमेंट है एक लाख उनसठ हज़ार दो सौ रुपये, लोन अमाउंट होगा आपका छः लाख छत्तीस हज़ार आठ सौ रुपये। तो अप्रोक्स आप इसे समझिए ई एम आई सेवन ईयर्स के लिए होगी नौ हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपये, यानी कुल इंटरेस्ट आपको पे करना होगा लगभग एक लाख सतानवे हज़ार रुपये सेवन ईयर्स के अंदर टोटल। तो कुल मिलाकर आप इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर आप किसी भी गाड़ी को परचेज करना चाहते हैं और अगर चैनल की कोई हेल्प चाहिए तो आप इंस्टाग्राम पर फॉलो करके हमारे पास वहां पर भी क्वेश्चन अपना सेंड कर सकते हैं। इसके अलावा हुंडई की एक ऑल न्यू एसयूवी हुंडई की साइट पर ऑनलाइन लिस्ट हुई है, जिसके फीचर्स ऑल डिटेल्स इंफॉर्मेशन आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में शेयर की जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी रहना चाहते हैं लेटेस्ट ऑटोमोबाइल्स न्यूज़ इंफॉर्मेशन और लाइव रिव्यू से अपडेट, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। और अगर आप भी चैनल के साथ एक्टिवली कनेक्ट होना चाहते हैं तो अपने द्वारा यूज की जा रही गाड़ियों के बारे में अपने लॉन्ग टाइम एक्सपीरियंस शेयर करें चैनल पर सभी सब्सक्राइबर के साथ। इसके लिए आप हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज करें, हमारी टीम आपसे कांटेक्ट करेगी और आपकी इन्फॉर्मेशन सभी सब्सक्राइबर के साथ शेयर की जाएगी। तो फ्रेंड्स, मिलकर बनाते हैं एक एक्टिव कम्युनिटी। और अगर आपकी कोई इंपॉर्टेंट क्वेरी है तो आप इंस्टाग्राम पर लिख सकते हैं, हमारे साथ लाइव चैट कर सकते हैं या फिर यूट्यूब कमेंट्स बॉक्स में भी लिख सकते हैं, क्योंकि इस एक्टिव चैनल पर अपने सभी सब्सक्राइबर की इंपॉर्टेंट क्वेरी का विद इन 24 आवर्स आंसर दे दिया जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। नमस्कार दोस्तों।